Hello and welcome friends, आज हम जानेंगे टैली ERP 9 में कि सेल्स रिटर्न और परचेज रिटर्न ये क्या होता है और इस ऑप्शन को हम टैली ERP 9 में कैसे चालू करते हैं, इसका काम क्या है, इन्हीं सब बातों को जानेंगे। तो चलिए ये टैली ERP 9 को पहले ओपन करता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास दो कंपनियां दिख रही हैं। पहली इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से है। सपोज कीजिए इलेक्ट्रॉनिक्स जो है होलसेलर कंपनी है, ठीक है, और अनिल एंड सन्स ये लोकल कंपनी है। ये it means to से कि ये माल खरीदेगी, इलेक्ट्रॉनिक्स नाम की जो कंपनी है उनसे ये माल खरीदेंगे और फिर ले जाकर ये सेल करेंगे, ठीक है। तो एक हमारी हो गई <clears throat> creditor party और एक हो गई डेटर पार्टी, यानी it means to से कि इलेक्ट्रॉनिक्स जो है हमारी क्रेडिटर पार्टी हो गई और ये हो गई डेटर पार्टी, ठीक है। तो अगर सपोज कीजिए ये इलेक्ट्रॉनिक्स ये अनिल एंड सन्स को कोई माल बेचते हैं, सपोज कीजिए मान लीजिए कीबोर्ड बेच दिया, माउस बेच दिया और पता चला कि इन्होंने बेच तो दिया लेकिन किसी कारणवश उस माल में खराबी है। अब ये हो सकता है कि पूरा ही माल खराब हो, या हो सकता है कि आधा खराब हो, या हो सकता है कि कुछ माल उसमें से खराब हो, ये कंडीशन अलग अलग हो सकती है। लेकिन ये है कि कुछ ना कुछ इसमें माल खराब हो, तो खराब होगा तो उसको रिटर्न करना होगा, यानी अनिल एंड सन्स इनको रिटर्न करेंगे इलेक्ट्रॉनिक्स को। तो इसकी एंट्री हम कैसे करेंगे, इसके लिए हमारे पास debit note voucher और credit note voucher बना हुआ है, उसी में इसकी एंट्री की जाती है, ठीक है। तो उसको कैसे करेंगे आइए देख लेते हैं। पहले हम क्या करेंगे इस वीडियो में, तो केवल यही सीखेंगे कि इसका यूज क्या है debit note voucher और credit note voucher का, और साथ ही साथ ये भी सीखेंगे कि इसको चालू कैसे किया जाता है। जैसे मान लीजिए अगर आप यहाँ अकाउंटिंग वाउचर में जाते हैं तो यहाँ पर credit note और debit note दोनों वाउचर जो है आपको यहाँ पर एक्टिव नहीं मिलता है, ये एक्टिव नहीं है। यहाँ पर अगर क्लिक करते हैं तो आप कुछ नहीं कर सकते यहाँ पे क्लिक करके। तो इसको एक्टिव करने के लिए हमें क्या करना होगा, कैसे एक्टिव करेंगे, चलिए ये जान लेते हैं। तो इसके बटन प्रेस करके बाहर आते हैं। अब यहाँ पर हमको जाना है फीचर्स में, तो F11 press करेंगे या यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं। कर दिया, ये कंपनी फीचर्स की विंडो ओपन हो जाएगी। अब हमको क्या करना है, सीधा जाना है अकाउंटिंग फीचर में, ए प्रेस करते हैं, आ गए अकाउंटिंग फीचर में, ठीक है। अब मान लीजिए कि जो इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स ने माल बेचा है उसकी एंट्री ये करना चाहते हैं, यानी कि अनिल एंड सन्स लौटा रहे हैं इनको माल खराब होने के कारण, तो ये इलेक्ट्रॉनिक्स अपने यहाँ एंट्री करेंगे इसकी, ठीक है। तो उसके लिए debit note credit note option का चालू होना बहुत ही जरूरी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप इनवॉइसिंग फीचर पर आ जाइए आप, ये इनवॉइसिंग फीचर आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर इनेबल इनवॉइसिंग ये तो यस है, और साथ ही साथ record purchase in voice mode ये भी यस है, लेकिन use debit note and credit notes ये जो है नो है, इसको हम यस कर लेते हैं। तो वाई प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो ये यस हो जाएगा। इसके बाद फिर अगला ऑप्शन भी आपको यस रखना है और लास्ट ऑप्शन भी यस रखना है। इसके बाद आपको इसको कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करा लेना है। अब हम अगर इसमें चलते हैं <clears throat> यहां से बाहर आते हैं पहले, और अब हम चलेंगे इलेक्ट्रॉनिक्स नाम की कंपनी में। तो यहां पर देख सकते हैं credit note और debit note दोनों जो है इनेबल हो चुका है। तो जो भी होलसेलर पार्टी है, it means to से कि इलेक्ट्रॉनिक्स जो कंपनी है जो कि होलसेलर पार्टी की है, इनसे माल परचेज किया है अनिल एंड सन्स ने, तो खराब निकला है माल। जो भी माल परचेज किया हो, it means to से कि कीबोर्ड भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, राइस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, जिस चीज का भी ये बिजनेस करते हो वो माल खराब निकला है। अब हो सकता है आधा खराब निकला हो, तो उसके रिटर्न के लिए जो एंट्री की जाती है वो एंट्री होती है debit note और credit note वाउचर में। उम्मीद करता हूं बात आपके समझ में आ रही होगी।